नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। अब यह तय माना जाना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली विधानसभा में शाहीन बाग़ के मुद्दे पर ही लड़ने का फैसला कर लिया है। एक के बाद एक पार्टी के तमाम नेताओं के निशाने पर शाहीन बाग़ का आंदोलन है और पार्टी नेताओं के बयान राजनीति में भाषा की मर्यादा को लांघकर कोसों दूर जा चुके हैं। सोमवार को हुई एक जनसभा में केंद्रीय वित्त वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को का नारा लगवाया था। मंगलवार को पश्चिम दिल्ली के सांसद प्रवेश वर्मा ने कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनी तो एक घंटे में शाहीन बाग़ को खाली करवा देंगे। न्यूज एजेंसी एएनआई से बात करते हुए प्रवेश वर्मा ने कहा कि अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि वह शाहीन बाग़ के साथ खड़े हैं। मनीष सिसोदिया भी कहते हैं कि वह शाहीन बाग़ के साथ हैं। दिल्ली की जनता जानती है कि जो आग आज से कुछ साल पहले कश्मीर में लगी थी, वहां कश्मीरी पंडितों की बहन बेटियों से रेप हुआ था। इसके बाद ये आग यूपी, केरल, हैदराबाद में लगती रही और आज ये आग दिल्ली के एक कोने में लग गई है। वर्मा आगे कहते हैं कि वहां लाखों लोग इकट्ठा हो जाते हैं। ये आग कभी भी दिल्ली के घरों तक पहुंच सकती है, हमारे घर में पहुंच सकती है। दिल्ली वालों को सोच समझकर फैसला लेना पड़ेगा। ये लोग आपके घरों में घुसेंगे, आपकी बहन बेटियों को उठाएंगे, उनके साथ रेप करेंगे, उनको मारेंगे। इसलिए आज समय है, कल मोदी अमित शाह नहीं आएंगे बचाने। इसलिए दिल्ली के लोग आज अगर जाग जाएंगे तो अच्छा रहेगा। दिल्ली के लोग तब तक सुरक्षित महसूस करेंगे जब तक मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं। इस तरह शाहीन बाग़ दिल्ली विधानसभा चुनाव में बीते कुछ दिनों से एक अहम मुद्दा बन गया है। बीजेपी के नेताओं के धुआंधार बयान इस मसले पर आ रहे हैं। शुरुआत में आम आदमी पार्टी ने कोशिश की थी कि वह इस मुद्दे पर चुप रहे, ये लेकिन उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के ये कहने पर कि वह शाहीन बाग़ के लोगों के साथ खड़े हैं, बीजेपी ने इसे लपक लिया और अब उसके नेता आए दिन इस बयान को मुद्दा बना रहे हैं। आज की वीडियो में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए Satya Hindi डॉट कॉम के साथ।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।